World war to का इम्पैक्ट हम लोग को देखना है, है ना। अब देखिए इम्पैक्ट में सबसे पहले क्या हो गया कि जो अप्रॉक्स डेटा है, गवर्नमेंट के जो डेटा है, अप्रॉक्स 5 करोड़ पीपल डाइड और 14 ट्रिलियन डॉलर्स का लॉस हुआ, ठीक है। फिर क्या हो गया, brutal science experiment was done on people. Brutal science experiment were done on people, for example gas chambers, Jewish को मारा गया था इससे, है ना। फिर क्या हो गया, अप्रॉक्स सोवियत की 10% पॉपुलेशन वाइप आउट हो गई थी, सोवियत यूनियन की 10% पॉपुलेशन वाइप आउट हो गई थी, है ना। और 75% of Jewish population, 75% Jewish population of Europe was wiped out. देखो ये कुछ फैक्ट्स हैं, जनरली आंसर्स में कभी यूज कर सकते हो इंट्रोडक्शन वगैरह में, हालाँकि ये फैक्ट्स कुछ काम के हैं नहीं, generally it can be sometime used in answers. अब देखो इसके बाद ही क्या हुआ, रेजिस्टेंस मूवमेंट वगैरह शुरू हो गया था। रेजिस्टेंस मूवमेंट वगैरह शुरू हो गया था, वियतनाम में हुआ था, यूगोस्लाविया में, ये हमारे लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है। सबसे मेजर आउटकम क्या हुआ था कि twenty fourth, twenty fourth October 1945 क्या हुआ था, कोई बता पाएगा ट्वेंटी फोर्थ अक्टूबर 1945 को क्या हुआ था? वर्ल्ड वॉर जिस खत्म होने के बाद सैन फ्रांसिस्को में यूनाइटेड नेशन का चार्टर साइन कर दिया गया था। सैन फ्रांसिस्को में United Nations charter was formed और India was also the founding member of United Nations, ठीक है। इसी के बाद ये हम पूरे Impacts देख रहे हैं, लाइन से लाइन से हम सारे Impacts देख रहे हैं। इसी के बाद क्या हुआ कि कॉलोनीज में यूएन की एक बॉडी बनी थी, United Nation Trusteeship Council, Trusteeship Council, इसने वर्ल्ड को डीकोलोनाइजेशन, डीकोलोनाइजेशन के प्रोसेस को स्पीड अप कर दिया, ठीक है। वर्ल्ड में हर जगह डीकोलोनाइजेशन होने लगा 1945 के बाद से। 2 साल के बाद इंडिया को इंडिपेंडेंस मिल गया। हम देखेंगे आगे कैसे कैसे डीकोलोनाइज हुआ था, छोटे-छोटे इवेंट्स वगैरह। फिर न्यू आइडियाज आ गए थे, कौन-कौन से, लिबरलिज्म, and nationalism. Nationalism की वजह से क्या हो गया, बेस्ट एग्जांपल कौन सा है, इंडिया में नेशनलिज्म के मतलब एक तरीके से स्ट्राइक आ गया 1945 के बाद से। फ्रीडम स्ट्रगल और ज़्यादा इंटेंसिफाई होके इंडिया को फ्रीडम दिलाया, हर कंट्रीज में ऐसे होने लगा। फिर एक नया कंसेप्ट निकल के आया, इसको मिटा देता हूँ पहले। एक नया कंसेप्ट निकल के आया, यूटिलिटेरियनिज्म। यूटिलिटेरियनिज्म लिख दे रहा हूँ स्पेलिंग, यूटिलिटेरियनिज्म। यूटिलिटेरियनिज्म का मतलब क्या हो गया, maximum happiness for maximum people, maximum happiness for maximum people. Capitalism क्या बोलता है कि भाई only a rich full wealthy people would be happy, but utilitarianism क्या हो गया, ये एक तरीके का सोशलिज्म नॉर्म थे, यानी मैक्सिमम लोगों को हैप्पीनेस, मैक्सिमम लोगों को सेटिस्फेक्शन मिलना चाहिए। फिर कैपिटलिज्म के नेगेटिव्स आ गए सामने, कैपिटलिज्म के नेगेटिव पॉइंट्स आ गए, जैसे कि क्लास डोमिनेंस, एक पर्टिकुलर क्लास का डोमिनेंस होने लगा, मोनोपोली, इंडस्ट्रियलिस्ट क्लास का मोनोपोली रहता था, इनइक्वालिटीज, इनइक्वालिटीज, ठीक है, ग्रीड, वॉर, ये सारे रीजंस आ गए नेगेटिव्स। एक अलग आइडियोलॉजी बहुत ज्यादा फेमस होने लगी, इसका नाम था सोशलिज्म, रशिया, ठीक है, ये नीड बेस्ड था, इक्वालिटी, है ना। तो इस तरीके के क्या हो गया, controlled economy, less chances of war. ये कैपिटलिज्म World war 2 के बाद क्या हुआ, Impacts में आप क्या लिखोगे, कैपिटलिज्म के नेगेटिव सामने आने लगे और सोशलिज्म के पॉजिटिव सामने आने लगे, ठीक है। कम्युनिज्म बहुत तेजी से बढ़ने लगा। अगला इंपैक्ट देखते हैं World war 2 का क्या हुआ। एक टर्म आ गया न्यू इंपेरियलिज्म। इंपेरियलिज्म क्या रहता है, इंपेरियलिज्म का मीनिंग समझते हो, जल्दी बताओ। ठीक है, इंपेरियलिज्म क्या का मतलब क्या रहता है, जो कंट्रीज जा जाके अपनी कॉलोनीज वगैरह बनाती थी, है ना। तो पहले क्या World war 2 के पहले क्या चला करता था, old imperialism. World war 2 के बाद क्या आ गया, न्यू इंपेरियलिज्म। ओल्ड इंपेरियलिज्म में किस पे, कॉलोनीज पे फोकस किया जाता था, पर न्यू इंपेरियलिज्म में क्या हो गया, न्यू मार्केट, रिसोर्सेस, जैसे एफडीआई वगैरह, इन सब पे फोकस किया जाने लगा। ओल्ड इंपेरियलिज्म में पहला सेकंड डिफरेंस क्या हुआ करता था, कॉमन मैन से लेना देना नहीं था, कॉमन पीपल से मतलब नहीं था। अब क्या हो गया न्यू इंपेरियलिज्म में, क्या हो गया, वेस्टर्नाइजेशन ऑफ वर्ल्ड और अमेरिकनाइजेशन ऑफ वर्ल्ड भी बोल सकते हो। अमेरिकनाइजेशन ऑफ वर्ल्ड मतलब कि जैसे मैकडीज वगैरह आ गए, ठीक है, हम वेस्टर्न कल्चर को फॉलो करने लगे, मतलब सॉफ्ट पावर का यूज होने लगा, हम वेस्टर्न कल्चर को फॉलो करने लगे, मैकडोनल्ड्स वगैरह, केएफसी कल्चर आने लगा, वेस्टर्न क्लोथ्स पहनने लगे, वेस्टर्न लैंग्वेज सीखने लगे, ये हो गया न्यू इंपेरियलिज्म, ठीक है। ओल्ड इंपेरियलिज्म का सिर्फ इकोनॉमिक डायमेंशन हुआ करता था, इसका socio economic, social, technical, political सब एंगल आने लगे इसमें, ये मल्टी डायमेंशनल कॉन्सेप्ट हो गया, ठीक है। ओल्ड इंपेरियलिज्म क्या है, देखो ऐसे क्वेश्चन ही यूपीएससी मेंस में पूछता है। ओल्ड इंपेरियलिज्म क्या है, सिर्फ यूरोप सेंट्रिक फिनोमेना था, यूरोपियन पावर्स थे। अब न्यू इंपेरियलिज्म किसका हो गया, जापान, यूएसए, ठीक है, ये लोग भी आ गए इसमें। जैसे जापान का क्या सोनी, जैसे इंडिया में क्या हो रहा है, अच्छे अच्छे ब्रांड्स वगैरह, सोनी देख लो, सुजुकी देख लो, ये सब आने लगे, है ना। तो ये मेन रीजंस थे, old imperialism was replaced by new imperialism, ठीक है। इस तरीके की चीजें आने लगे। अब देखो अब क्या हुआ, जस्ट वर्ल्ड वॉर के टू के बाद क्या हो गया, कंफ्यूजन क्रिएट हो गया that who will be the next super power. अभी तक सुपर पावर कौन हुआ करता था, Britain. Britain was undoubtedly the super power. अब यूएसए भी सुपर पावर है, तो कौन सी आइडियोलॉजी चलेगी, कैपिटलिज्म चलेगा कि कम्युनिज्म चलेगा, ठीक है। तो तीन ब्लॉक्स में थोड़ा सा बंटवारा होने लगा, तीन ब्लॉक्स में। एक आपका कैपिटलिज्म हो गया, USA leader, USA, Britain, France, ये लोग लीडर्स थे। कैपिटलिज्म आने लगा। अब देखो कैपिटलिज्म को स्प्रेड करने के लिए देखो यूरोप की पूरी इकोनॉमी टूट चुकी थी, तो यूएसए ने एक प्लान बनाया जिसका नाम था मार्शल प्लान, इंपॉर्टेंट है मार्शल प्लान। मार्शल प्लान में क्या होने लगा कि all the broken economies of all the downfallen economies of Europe, इनको यूएसए लोन देने लगा बहुत सस्ते रेट में, और बोला कि आप डेमोक्रेसी और कैपिटलिज्म अडॉप्ट करो तो हम आपकी इकोनॉमी को रिकंस्ट्रक्ट कराएँगे, ठीक है। It is known as Marshall plan, इसको हम मार्शल प्लान बोलते हैं, ठीक है। मार्शल प्लान से जाने लग, जाने जाने लगा ये, ठीक है। उसी के बाद क्या हुआ आपका, कम्युनिज्म।
कम्युनिज्म। अब कम्युनिज्म में कौन सा प्लान बना मतलब हुआ जाने लगा? देखो कम्युनिज्म में कौन था लीडर, कौन था? यूएसएसआर। ये दूसरे ईस्टर्न यूरोप के, देखो ये मेनली वेस्टर्न यूरोप में आ गया, वेस्टर्न यूरोप, ये ईस्टर्न यूरोप में आया। ईस्टर्न यूरोप की कंट्रीज जहाँ पे मार्शल प्लान नहीं पहुंच पाया, बोला कि भाई आप कम्युनिज्म लो, हम आपको रिसोर्सेज प्रोटेक्शन वगैरह सारी चीजें देंगे। तो ईस्टर्न यूरोप की जितनी कंट्रीज हो गई, कजाकिस्तान, उज्बेकिस्तान, किर्गिस्तान, ठीक है, फिर बल्कन पेनिनसुला, ये सब आ गए। अब अगला ग्रुप क्या बन गया आपका? अगला ग्रुप आपका किस चीज का बन गया? Non alignment, led by India, Egypt, Yugoslavia, Indonesia. इन लोगों ने क्या बोला, भाई ना हम इनको ज्वाइन करेंगे ना हम इनको ज्वाइन करेंगे, हम ये ब्लॉक पॉलिटिक्स वगैरह में नहीं पड़ेंगे, क्योंकि देखो क्लियरली अब वर्ल्ड में दिख रहा था कि दो सुपर पावर्स हैं, है ना। अब देखो इसी के साथ साथ क्या हो गया, जापान को भी एक तरीके से कॉन्स्टिट्यूशन ला दिया गया, जापान की आर्मी वगैरह भी डिसबैंड कर दी गई, तो जापान वगैरह ऑब्वियसली आपके यूएस ब्लॉक की तरफ थे, ठीक है। तो इस तरीके से देखो this mark the beginning of era of cold war. यहां से फिर कोल्ड वॉर की शुरुआत हो गई। बात समझ में आई, है ना। तो जनरली हमने क्या देखा कि यूरोप वगैरह में क्या हो गया था, वॉर के बाद जो मेन हमने Impacts वगैरह देखे, इमीडिएट Impacts देख लिया, new imperialism, old imperialism, liberalism, ठीक है, इस तरीके के आइडियोलॉजीज वगैरह आने लगी। But that also mark the rising of two super powers in the world, USA and USSR, and this led to the beginning of cold war. अब देखो एक्चुअल कोल्ड वॉर हम नहीं बोल सकते कि शुरू हुआ था, एक्चुअल कोल्ड वॉर हम बोलेंगे क्यूबन मिसाइल क्राइसिस से शुरू हुआ था। हम आगे देखेंगे क्योंकि अभी समझ में नहीं आ रहा था कि भाई ब्रिटेन सुपर पावर है कि यूएसए सुपर पावर है वेस्टर्न ब्लॉक का। ईस्टर्न ब्लॉक में तो it was clear that USSR is the super power, ठीक है। तो हमें अपना नेक्स्ट टॉपिक शुरू करना है, कोल्ड वॉर।